प्रुदेस में जिस परकार से जंगल राज की स््थिति बनी है, यहां तो कोई सुरक्षित नहीं है। उत्तर प्रुदेस की राज़धानी में लगण नूं के अंदर संजीव जीवा को पोट में मार दिया। पोट के अंदर मार दिया। जो न्याय का मंदिर कहा जाता है कहा जाएगा आजवी इसी प्रयागराज में क्या हुआ पुलिस के सामने इनकाउंटर हो गया। पुलिस के सामने गोलियों से भून दिया गया, इसी प्रयागराज में क्या हुआ दिन दाहाडे उमेसपाल के हत्या होगे, तो अपराज इस तरीके से उत्रप्रदेश में बढ़ा है और खास्तोर से ये जो ट्रेंड चला है, कि राजनीतिक दलों के नेताओं को टार्गेट करकरके उनको मारना, उन पे हमला करना, उनकी हत्या करवाना, ये तो बहुत ही खतरनाक चलन सुरू हो गया, चंद सेखर आजाद एक लोगत्रियनेता है अपने समाज के लिए लड़ाई लड़ते हैं, उनकी आवाज उठाते हैं, और कहीं भी जुल्म होता है, कहीं भी अत्याचार होता है, वो नौजवान जाता है, उन लोगों की लड़ाई लड़ता है, ये अखर रही है सरकार को मैं मैं सिर्फ एक कहना चाहता हूं कि इसकी गहनता से जाक्ष मनची ये कौन से लोग हैं तिन दहाड़े, एक ऐसे वेक्ति पे जो अपने वंचित समाज के लिए एक मुखर आवाज है, उस वेक्ति पे जान लेवा हमला होता है, इतनी इतनी अपराज की छूप कैसे है उत् इतनी तार्गेट करके अदर, आज एक ऐसी स्थिति बने हूई है, कहीं भी हत्या, कहीं भी तकहती, कहीं भी बलादगार, कहीं भी लूट, कुछ भी हो रा है तो इसलिए इस पूरे मामले की एक जोडिसेल इंक्वाइजी होनी चाहिए और जो चंसे कराजात के साथ के लोगों का बैयान है जन्होंने देखा है अपराजरी इन बाद अब बैयान लेकर उन लोगों का और इस पर सक्ष सक्ष कारवाई की जाए कौन से लोग हैं और निश्चित रूप से सरकार तुरंट चंसे कराजात के लिए सुर्चा की विश्था करें